दंपद नंबर 7 और 8 की जो गाथा है और खता है उस कथा के अनुसार दो सगे भाई होते हैं एक चुल्लकाल और एक महाकाल चुल्ल जो बोलते हैं पाली में चुल्ल माने होता है छोटा और महा माने होता है बड़ा जैसे महानगर महानगर का मतलब है बड़ा शहर और अगर हम यह कहें कि चुल्ल नगर इसका मतलब है छोटा शहर दोनों सगे भाई हैं और दोनों के दोनों सावित्ते आते हैं अपने व्यापार के सिल्सले में व्यापारी हैं व्यापारी लोग और जो बुद्धिमान लोग थे वो सबी लोग भगवान बुद्ध के धम के तरफ खिचे चले आये उन्दों तो बड़ा भाई जो था महाकाल उसको ये जानने की बड़ी लालसा थी बड़ी इक्षा थी कि आखिर मैं हूं क्या अपने को जानने की मैं चलता कैसे हूं मन उससे काम कैसे करता है वो पैदा कैसे होता है कब से ये सिलसला चल रहा है ये सिलसला कब थमेगा हम किस लिए यहाँ हैं, किस करण से हम हैं, हमारा क्या उद्देश है यह निज को जानने की, अपने आपको जानने की उसको बहुत ज़्यादा लालसा थी इस लालसा है करण जब उसने भगवान बुद्ध के सावित्ते में वचन सुने देशना सुनी, और वहाँ उसने अध्धन किया, लोगों को आसपास देखा, भिक्कों को देखा तो उसे यह महसूस हुआ, यह एहसास हुआ, और यह समझ में आया, कि यहाँ वो अपने निज को जान सकता है, अपने आपको पता कर सकता है, कि वो क्या है इस लालसा में उसने भगवान बुझ से अनुरोद किया, और भिक्कु संग में आने के लिए प्रात्मा की भगवान बुद्ध ने भगनवान बुद्ध ने उसको अपने भिक्कु संग में सामिल किया जब वो सामिल हो गया तो छोटे भाई के दिल पे सांप लोटे लगे क्योंकि छोटे भाई चुल्ल काल को बड़े भाई से बहुत ज़दा प्यार था इसने था वो जानता था कि रास्ता बहुत अच्छा है बुद्ध के जो अनुयाई हैं बहुत बड़िया हैं संग बहुत अच्छा है सारी बातें बहुत ठीक हैं मगर भाई भिक्कु बन जाए और भाई चला जाए ये उसे बड़ास नहीं हुआ तो उसने सोचा कि अगर मैं भी भिक्कु संग में आ जाता हूँ तो भाई को किशी न किशी तरह से मोड के समझा के बुजा के बापस में गरस्त में घर में लेके आ सकता हूँ ऐसा सोच के उसने भी अनुमती मांगी और वो भिक्कु संग में शामिल हो गया बड़ा भाई जो महाकाल था उसने धुतांग के नियम का बड़ा गहराई से धनकिया पालन किया धुतांग बोलते हैं जो भिक्कु संगे जो धम के नियम होते हैं पालन करने के लिए विपस्णा में उनको धुतांग बोलते है इस द्धुतांग की नियम को ही बाद में कहते ने लगे कि दुथ परा उआ है धम को सीक रहा है उसको दुथ बोलते थे और बाद में ये शब्द नेगेटिव हो गया अब दुतांग धारी या दुतांग को धुमरपान से या नशिले पदार से जोड़ दिया गया है जबकि दुतांग का मतलब होता है कि धम के नियम के अनुसार गहराई से चलना और समझना यानि धम के नियम बड़ा भाई बहुत तेजी से अपने निच को धम को सीखने लगा और छोटे भाई का मन लगता नहीं था क्योंकि छोटा भाई का उद्देश से निच को जानने के लिए या धम को समझने के लिए नहीं था उसका उद्धिस्था था अपने भाई को कैसे ही वहाँ से बापस लेके आने का मगर वो लगा रहा क्योंकि भाई से बहुत ज़्यदा इसने था भाई से बहुत ज़्यदा राग था, बहुत ज़्यदा प्यार था बहुत ज़्यादा मोता इसलिए वो उसके साथ ही रहा भिर्मन करते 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 एक वार वो अपने गाउं के नजदीक पहुँच गए सिम्सपा उनका जो वन था वहाँ पे भगवान बुद्ध ने अपना विहर बनाया जो सिम्सपा जो बहुत जगे थी बड़ी रमणिय जगे थी और उनका गाउं पास था भगवान अपनी देशना अपने प्रवचन देते थे और वहाँ सभी लोग वेपसना जितने भी भिक्कु थे सामने थे वेपसना करते सीखते खाने के लिए उन्हें गाउं में जाना पड़ता था चुलकाल के घर पे जाके उन्हें भोजन किया अब भोजन करने के बाद में ये परंपरा है कि आपको पिट्टी दान देना पड़ेगा संग का नियम है नियम तोड़ा नहीं जा सकता फिरी मैं कोई खाना खानी सकता यह बात तया है कि जिसका खाना खाएंगे उसको knowledge देंगे उसको ग्यान देंगे उसको धम्म देंगे उसको सिखाएंगे और सिखाने के लिए ये जुम्हदारी चुलकाल पे आपड़ी चुलकाल सिखाएगा चुलकाल को छोड़के सारे भिकूर भगवान बुद्ध के साथ में जो सिम्थ सपा वन था उसमें चले गए चुल्लकाल ने पत्नी को देखा, पत्नी ने उसको देखा क्योंकि चुल्लकाल बहुत ज़्यादा कमजोर था वो धमों में पारंगत नहीं हो पाया दोतां के नियमों को नहीं देख पाया वो नहीं समझ पाया समादी क्या होती है शील क्या होती है उसका उद्ध से कुछ और था इसलिए वो बड़ा कमजोर था और वहाँ वो अपनी पत्नी के मोपास में आया मोपास में आने के कारण उसने चीवर भिक्कु संग को लोटा दिया इसमें कोई नियम की हानी नहीं होई क्योंकि ये भिक्कु संग का नियम है कि अगर आप नहीं धम में आ सकते हैं धम को नहीं सीख सकते हैं और चीवर की जो नियम है उनको नहीं मान सकते हैं नहीं उनको चला सकते हैं तो आप चीवर को बापिस दे सकते हैं क्योंकि चीवर बिक्चापात्र ये भिक्कु संग का प्रॉपर्टी होती है भिक्कु संग की सामुई की रूप से एक प्रॉपर्टी होती है संपत्ती होती है इसलिए ये भिक्कु संग को लोटानी होती है और कोई नियम का आप बात भी नहीं है, आपको अगर धम नहीं सीखना है तो आप चीर उतार के विक्कु संग से अलग जा सकते हैं, दुबारा भी विक्कु संग में आ सकते हैं, आने जाने का नियम है, मगर जब तक विक्कु संग में रहेंगे, विक्कु संग के नियमों का पालन करना पड़ेगा, ऐस इस वार जो महाकाल की पत्नी थी उसने सोचा कि चुलकाल बापिस आ गया अगर मैं भी भिक्कु संग से निविदन करूँ कि मेरे यहां भोजन करें और वो आएं तो हो सकता है महाकाल आ जाएं। महाकाल की है और पत्नी थी जो भोजन के बदले में सिक्षा देनी है वो जो मैदारी महाकाल की है और भिक्कु संग बापिस जाने लगा भगवान बुद्ध के साथ तो जितने सामने थे जितने भी भिक्कु थे संग में उनमें कानाफोसी होने लगी कहने लगे कले ही की बात है जब चुलकाल हमारे साथ था छोटा भाई आज वो नहीं है और अब महाकाल भी है पता नहीं महाकाल लोटेगा या नहीं लोटेगा आएगा बापिस या नहीं आएगा क्या होगा बड़ा संसे था बड़ा विकर समय था बड़ा ही अजीब सा अंदेशा हो रहा था खुसर खुसर चचार हो थी तब भगवान बुद्ध ने ये दो गाथाएं कही उन्हों दो गाथाओं में उन्होंने इस पश्ट बताया कि क्या हुआ कैसे हो सकता है कैसे नहीं हो सकता है उन्होंने कहा कि जो महाकाल है महाकाल बहुत असुब को देख के विहरता है यानि कि वो बुरी से बुरी जो संभाबना है उसको देखके विपस्णा करता है और वो कभी इस कामना में नहीं करता कि मुझे कुछ प्राप्त होगा महाकाल बहुत ज़्यादा संयमी है बहुत संयम के साथ काम करता है और महाकाल भोजन की मातरा को समझता है कि कितना भोजन सरी के लिए आवश्चक है महाकाल आलसी नहीं है और वो अपने उध्योग में यानि कि विपस्ना करके अपने आपको शुद्ध करने के काम में मन से लगा रहता है सद्धा से यानि सद्धा से मन से लगा रहता है और ऐसे व्यक्ति को मार कुछ नहीं बिगाड सकता वो ऐसे रहता है जैसे परवत मुलकुल अडिग रहता है और इसके उलट उन्होंने एक गाथा और बताई ये गाथा नंबर साथ और आठ है जो धंपद की यमकवक्की गाथा है साथ नंबर गाथा की अनुसार अब हम यह गाथा बता रहें क्योंकि आपको कथा बताई है ये गाथा इस प्रिकार है इसमें जो पहला सद्ध है यानि जो शब्द है सुभानु पस्सिंग सुभानु पस्सिंग का मतलब है जो सुभ अनुसार पस्सिंग यानि सुभ अनु पस्सिंग जो हमेशा अच्छे के अनुसार देखते हैं और विहर्तंग का मतलब विहर्ते हैं यानि कि अपने मन में हमेशा ये रखते हैं कि जो मैं मेहनत कर रहा हूं काम कर रहा हूं उसका मुझे ये फल मिलेगा अच्छा फल मिलेगा मेरा उद्देश से पूरा हो जाएगा यानि वो उद्देश को रख के काम करते हैं इंद्री येसु असन्वतंग यानि जिनकी जो इंद्री हैं इंदरी का मतलब जो 6 हमारे senses हैं जो ना, कान, मूँ, जीव, तुछा और जो मन हैं वो असंहित होते हैं असंहित का मतलब कैसे हैं in bilans होते हैं temporary होते हैं कैसे जैसे अभी आपके सामने खाना आया खाना आता ही आपके मूँसे पानी आ गया इसका मतलब आपके जो सेंसेस है आपके कंट्रोल में नहीं है किसी का खुला हुआ पैसा देखा आपने हजार की, दो हजार की, दो हजार की नोटो गड़ी देखी या बैंक में बहुत सारा पैसा देखे और आपका मन विचलित हो गया किसी के गले में बहुत सारा पैसा देखा और आपका मन विचलित हो गया किसी के गले में आपने बहुत ज़ता सौने हीरे के जवारा देखे और आपका मन विचलित हो गया इसको बोलते हैं असायत इंदरी या बहुत अच्छा आपने खाना देखा टेवल पर सजा हुआ या कहीं खुस्बू बहुत अच्छी देखी और आप महां रमगे के बहुत अच्छी खुस्बू है या आपने देखा कि कोई टच आपको दे रहा है या जो आपको अच्छे-च्छे सीन दिखाई दे रहे हैं सामने वीडियो ओडियो जो आपको लगता है कि बड़े अच्छे और सुन्दर हैं ये सब इंद्रिये हैं अगर ये कंट्रॉल से नहीं होती हैं असे विक्तिक लिए उन्होंने का है इंद्रियेसु असन्वुतंग भोजन में ही चेमत्तयुंग यानि भोजन में ही भोजन के अंदर जो मात्रा के अंदर नहीं देखता है भोजन की मात्रा को नहीं जानता भोजन की मात्रा, मतलब चार रोटी जो खाता है वो दो रोटी और फालतु खाले इसका मतलब भोजन की मात्रा को नहीं जानता है या जिसको ये पता चल गया कि आप उसका पेट में खाना जितना पहुंचा है यह sufficient है फिर भी वो दो रोटी या एक रोटी और खा रहा है फालतू या और दूद पी रहा है या और मिठाई खा रहा है इसका मतलब भोजन की मातरा को जो नहीं जानता है कुसी तंग हीन वीरियंग कुसी तंग माने को सितंग सितंग माने होता है आलस यानि कि जो आलस करता है हीन वीरियंग हीन का मतलब है रहित यानि कि जो वीरियंग माने होता है उद्धोग करना मेहनत करना जो मेहनत से रहित है यानि विपसना कर रहा है मगर साधना कर रहा है मेहनत कर रहा है मगर आलसी है उस आलस करने में उनको हरा देती है किस प्रिकार जैसे कोई पेड़ है जो बहुत ज़्यादा दुर्बल हो गया है और उसको हवा जड़ से उखाड़ के फैंक देती है वा तो रुखंग वा दुबलंग वा तो माने हवा रुखंग माने पेड़ वा माने इस प्रिकार जैसे और दुब बलंग माने जो दुर्बल है जो कमजोर है इसी के उलट भगवान बुद्ध ने आठवी गाता में कहा है सेम गाता है उसके अंदर जादा नहीं है उसके अंदर सिर्फ चीजे नाम बल दें है जैसे सुभानु पस्सिंग का ए वतंग यानि जिनकी इंदरियें सुसंयत होती है पुलकुल उनके कंट्रोल में होती है उन्हें अपनी इंदरियों पे पूरा कंट्रोल रहता है भोजन में ही चे मत्तेयूं यानि और भोजन में जो मात्रा को जानते है कि कितना खाना खाना चाहिए कितना नहीं बगवान ब बारे बजे के बाद भोजन करना भिक्कों के लिए मना था, क्योंकि बारे बजे के बाद का भोजन उनके किसी काम का नहीं था, वो एक्ष्टा होता था, वो सिर्फ सुबह खाते थे और बारे बजे से पहले दुपेट से पहले खत खाते थे, यही उनका भोजन था। बास्तम में ने पसंती मारो, मारो उनको दबोच नहीं सकती, पसंती नहीं कर सकती है। इस पिकार जैसे बातो, सेलंग, वैप, बतंग, जैसे हवा जो सेल परवत है, जो अडिक खड़ा हुआ है, उसका टस्से मस नहीं कर सकती। ये सात्मी और आठमी गाथा के इंदर इस पस्ट है, इनका एक लाइन में मतलब है, कि जो व्यक्ति संयत होते हैं, जो व्यक्ति भोजन में मात्रा को जानते हैं, जो व्यक्ति बहुत महनती होते हैं, जो व्यक्ति ये सोचके काम करते हैं, कि जो होगा, ठीक होगा, हम ऐसा नह लोगों को कुछ नहीं बिगरता यानि कि जो मार का मतलब यहां जो होता है मार का मतलब है जो बुरी बात हैं या बुरी चीज हैं या बुरी प्रॉपर्टी हैं वो उनका कुछ नहीं बिगर सकती जैसे हवा किसी परवत का कुछ नहीं बिगर सकती धन्यवाल